जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel trail blazer the study point में। आज हम लोग बात करेंगे देश की गिरती हुई जीडीपी के बारे में। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का ये डिस्कशन। lockdown के दौरान आर्थिक गतिविधियों के थम जाने से अर्थव्यवस्था में बड़ी गिरावट की आशंका पहले से ही थी। सोमवार को जारी सरकारी आंकड़ों के मुताबिक चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही यानी अप्रैल से जून तक में यह कमी पिछले साल की पहली तिमाही की तुलना में तेईस दशमलव नौ फीसदी रही। यानी 2019 में अप्रैल से जून तक उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं का जो मूल्य रहा था, उससे लगभग 24 फीसदी यानी तेईस दशमलव नौ फीसदी कम उत्पादन इस साल इन तीन महीनों में हुआ है। हालाँकि lockdown हटते जाने के साथ ही उत्पादन, मांग और उपभोग में बढ़ोतरी के संकेत मिले हैं, लेकिन चिंता की बात यह है कि यह कमी अनुमानों से कहीं अधिक है और इसकी तुरंत भरपाई कर पाना बेहद मुश्किल होगा। महामारी की वजह से भारत समेत दुनिया भर की अर्थव्यवस्था डामाडोल है और इसे पटरी पर आने में कुछ समय लग सकता है। जहाँ नब्बे के दशक के शुरू से लेकर सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में औसतन हर साल सात फीसदी की बढ़त दर्ज की गई है, किंतु मौजूदा वित्त वर्ष में इसमें सात फीसदी के संकुचन की आशंका है। यह अनुमान कुछ बढ़ या घट भी सकता है। पहली तिमाही की कमी की मुख्य वजह कामकाज और कारोबार का ठप पड़ना है। इसे लोगों में और निजी व्यवसायों में मांग में भारी गिरावट आई थी। इन महीनों में सरकारी मांग जरूर बढ़ी, पर उससे छह फीसदी गिरावट को ही संतुलित किया जा सका। जीडीपी में निजी उपभोग का हिस्सा छप्पन दशमलव चार फीसदी और निजी क्षेत्र का योगदान बत्तीस फीसदी है, जबकि सरकार की मांग का भाग केवल ग्यारह फीसदी ही है। यदि गैर सरकारी जीडीपी में गिरावट को देखें तो इस साल की पहली तिमाही में यह आंकड़ा उनतीस फीसदी है। सरकारी हिस्सेदारी इन तीन महीनों में 18 फीसदी से थोड़ा अधिक रही है। इस संदर्भ में यह भी ध्यान रखा जाना चाहिए कि गैर सरकारी जीडीपी की वृद्धि में कोरोना संकट आने से पहले से ही कमी आ रही थी। अर्थव्यवस्था के घटने बढ़ने का सीधा समीकरण रोजगार, आमदनी और उत्पादन से जुड़ा हुआ है। उत्पादन बढ़ेगा तो रोजगार पैदा होगा और लोगों की आमदनी में इजाफा होगा। इस आय से लोग उपभोग करेंगे और मांग में बढ़ोतरी होगी, फिर उत्पादन भी अधिक होगा। कोरोना वायरस के स्याह साये से निकलने के उपाय के रूप में लागू lockdown ने इस समीकरण को पूरी तरह बिगाड़ दिया है। इस स्थिति का असर हमारे देश के विदेशी व्यापार पर भी पड़ा।
बीती तिमाही में निर्यात में करीब 20 तथा आयात में 40 फ़ीसदी की कमी आई। इस चिंता से निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आत्मनिर्भरता और स्थानीय उत्पादन और उपभोग को बढ़ावा देकर उत्पादन, आय एवं मांग में तेज़ी लाई जा सकती है। कृषि स्टॉक, बाज़ार और विदेशी निवेश की अच्छी स्थिति इंगित करती है कि हमारी अर्थव्यवस्था की आधारभूत संरचना मज़बूत है और इसे गति दी जा सकती है। अगर पतझड़ आया है तो समझिए बसंत आने ही वाला है। आई होप आप लोगों को कुछ जानने को मिला होगा जीडीपी की गिरती स्थिति के बारे में। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। Thank you, thanks for watching, जय हिंद।